हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Moto G42 और Realme narzo 50। देखते हैं कि बेस्ट कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात की जाए डिस्प्ले से, मोटो में है six point four inch, resolution है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। रियलमी की डिस्प्ले है six point six inch, resolution है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको I P S L C display मिलती है और आपको रियलमी में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, मोटो में ही सिक्सटी हर्ट्ज़ का। दोनों में ही आपको पंच होल कैमरा मिल जाता है। और अब बात की जाए प्रोसेसर की, तो मोटो का है स्नैपड्रैगन का छः सौ अस्सी का, सी पी यू है two point four gigahertz octa core और सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट, जी पी यू है छः सौ दस का। रियलमी का प्रोसेसर है मीडियाटेक का जी नाइन्टी सिक्स का, सी पी यू है टू पॉइंट जीरो पाँच gigahertz octa core, twelve nanometers का फिनफेट, जी पी यू है जी सत्तावन का। प्रोसेसर की क्वालिटी में रियलमी बेस्ट है। बैक कैमरा की बात की जाए तो दोनों का है ट्रिपल, दोनों का है मेन कैमरा पचास का। फ्रंट कैमरा की बात करते हैं तो दोनों का सेम है, सोलह मेगापिक्सल का मिल जाता है पंच होल कैमरा के साथ में। बात करते हैं बैटरी लाइफ की, तो दोनों में है पाँच हज़ार एम एच की। दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। चार्जर की बात की जाए तो मोटो में है ट्वेंटी वाट, रियलमी में है थर्टी थ्री वाट। दोनों में आपको टाइप सी का सपोर्ट मिलता है। दोनों में ही आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक पे मिल जाता है। मोटो में आपको ट्रिपल सिम नहीं मिलती, रियलमी में आपको ट्रिपल सिम मिलती है। दोनों की है वारंटी एक साल की। रैम की बात करते हैं तो दोनों में सेम है, चार जी बी और छः जी बी की। दोनों की मेमोरी सेम है, चौंसठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी की। मोटो में एंड्रॉइड ट्वेल्व है, रियलमी में एंड्रॉइड इलेवन। प्राइस दोनों का सेम है। आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है तो आप रियलमी के साथ जा सकते हो, बेस्ट है। बाकी अगर आपको एमोलेड डिस्प्ले लेनी है तो आप मोटो के साथ भी जा सकते हो।